कही कि 21,000 के करीब नौकरियां युवाओं को दे दी गई हैं, कुछ पद भर लिए गए हैं तो कुछ 31 मार्च तक भर दिए जाएंगे। देखिए, जब भी हम ये इकतीस हज़ार नौकरियों की बात करते हैं तो लगातार हमारे पास ये कमेंट शुरू हो जाते हैं कि ये नौकरियां कब दी गई, कहां दी गई, इसका इसकी कोई भी जानकारी युवाओं को नहीं है। मुख्यमंत्री सुक्खू ने आज बारीकी से ये जानकारी दी है कि आखिरकार ये इक्कीस हज़ार पद कौन से विभाग में भरे गए हैं, कितने पद भर लिए गए हैं और आने वाले दिनों में और कितने पद भरे जाएंगे, क्योंकि लगातार सीएम की ओर से ही नहीं बाकी मंत्री भी यही कहते नजर आ रहे हैं कि अभी तक एक साल के भीतर ही इक्कीस हज़ार पद भरने में सरकार पूरी तरह से सफल रही है। तो ब्यौरा मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से किस प्रकार से दिया गया है आपको जानकारी दे देते हैं। इसमें शिक्षकों के पाँच हज़ार दो सौ इक्यानवे पद भरे गए हैं, ये फैसला लिया गया है सरकार की ओर से, मुख्यमंत्री ने ये कहा। हालांकि ये जो पाँच हज़ार दो सौ इक्यानवे पद है, कुछ इसमें प्रमोशन के आधार पर भरे गए हैं, बैच वाइज भर्तियां शिक्षा विभाग अपने स्तर पर कर रहा है। और तीसरी सबसे बड़ी बात यह है कि अब JBt और Tgt के पद कमीशन के आधार पर भरे जाएंगे, लोक सेवा आयोग को इसका जिम्मा दिया जाएगा, क्योंकि राज्य चयन आयोग का गठन जरूर हुआ है लेकिन फंक्शनल अभी तक नहीं हो पाया है, तो एक तरह से काम काज उसमें शुरू होने में समय लग जाएगा, इसलिए कमीशन के माध्यम से बाकी बचे के बचे कुचे पद भर दिए जाएंगे और लोक सेवा आयोग को ये जिम्मा दिया जाएगा। ये अपडेट हम आपको पहले ही दे देते हैं और 31 मार्च से पहले पहले ये भर्ती प्रक्रिया पूरी हो जाएगी, ये भी आज मुख्यमंत्री की ओर से दावा किया गया है। पुलिस भर्ती में एक हज़ार दो सौ छब्बीस पद भरे जा रहे हैं, इसके लिए प्रक्रिया लगभग शुरू हो चुकी है, ये आज मुख्यमंत्री ने कहा। वन मित्र भर्ती में दो हज़ार इकसठ के करीब पद भरे जा रहे हैं, इसके लिए आवेदन मांग लिए गए हैं। और देखिए, फरवरी का जो पहला सप्ताह है उसमें ग्राउंड टेस्ट को लेकर भी तैयारियां शुरू हो चुकी हैं, तो इसका भी ब्यौरा उन्होंने दिया। और जल शक्ति विभाग में लगभग दस हज़ार के करीब पद भरे जाने हैं, इसमें बहुत सारी श्रेणियां हैं जो कि पद भर, जिसमें कि पद भरने को लेकर अनाउंसमेंट हुई है। आवेदन कुछ एक के लिए मांग लिए गए हैं तो कुछ एक को लेकर आने वाले समय में आवेदन मांगे जाएंगे। ये मुख्यमंत्री ने आज ब्रीफली यहां पर जानकारी दी है कि कौन से विभाग में कितने पद भरे गए हैं और कुल मिलाकर ये इक्कीस हज़ार के करीब नौकरियां होती हैं जो कि एक साल में हो गई हैं। ये सीएम के मुताबिक आज जानकारी रही है। दूसरी उपलब्धि उन्होंने 680 करोड़ की स्टार्टअप योजना को लेकर गिनवाई है। उनका ये कहना था कि अब Himachal Pradesh को हरित राज्य बनाना है, इसलिए इलेक्ट्रिक वाहनों को लेकर यहाँ बढ़ावा दिया जा रहा है, इसलिए लगभग पर्यटकों की और स्थानीय लोगों की सुविधा के लिए तेरह के करीब इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशंस भी स्थापित कर दिए गए हैं। कुल ये एक सौ आठ इलेक्ट्रिक चार्जिंग स्टेशंस बनाए जाएंगे, जिसमें से तेरह शुरू कर दिए गए हैं। तो ये भी देखा जा सकता है कि 1 जनवरी 2024 को सभी सरकारी विभागों में पेट्रोल और, और डीजल वाहनों की खरीद पर भी रोक लगा दी गई है। इसी फैसले को बढ़ावा देने के लिए इलेक्ट्रिक वाहनों को यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा चलाया जा सके, इसलिए सरकारी विभागों में जितने भी सरकारी महकमे हैं वहाँ पर अब डीजल और जो पेट्रोल वाहन होंगे उनकी खरीद पर पूरी तरह से रोक लगा दी जाएगी। जो ये स्टार्टअप योजना लाई गई है इसमें इलेक्ट्रिक टैक्सीज दी जाएंगी युवाओं को चलाने के लिए और सरकारी महकमों के साथ इन्हें अटैच किया जाएगा, यानी कि एक, एक साथ ही यहाँ रोजगार भी मिल पाएगा और दूसरी ओर इलेक्ट्रिक वाहनों को भी बढ़ावा मिल पाएगा। जो तीसरी उपलब्धि गिनवाई गई है वो इंतकाल और तकसीम के मामलों को लेकर इन्होंने गिनवाई। इनका ये कहना है कि चार हज़ार इकहत्तर के करीब तकसीम के मामले निपटाए गए हैं और पैंसठ हज़ार से अधिक इंतकाल के मामले निपटा दिए गए। पिछले कई वर्षों से ये मामले नहीं निपट रहे थे, पटवारियों के पीछे लोग लगे हुए थे और तो और कई पीढ़ियां निपट गई, लेकिन फिर भी इन मामलों का निपटारा नहीं हुआ। तो एक तरह से ये ऐतिहासिक फैसला सरकार की ओर से लिया गया था कि क्यों ना ये अदालतें बिठाई जाए और वहीं मौके पर जो तकसीम या इंतकाल से जुड़े मामले हैं उन्हें निपटाया जाएगा। तो इसमें एक बड़ी कामयाबी भी वर्तमान सरकार के हाथ लगी है। हालांकि इस बात को लेकर हम देख रहे हैं आम लोगों में भी काफ़ी ज़्यादा खुशी है। जो चीज़ें, जो समस्याएं उनकी पिछले कई वर्षों से चल रही थी वो अब एक पल भर में निपट गई हैं और आगे भी ये अदालतें इसी तरह से जारी रखी जाएंगी। हर महीने के लास्ट के दो दिन ऐसे ही मामलों को निपटाने के लिए वर्तमान सरकार की ओर से रखे गए हैं। तो ये रही तीन बड़ी उपलब्धियां जिसमें रोजगार को लेकर उन्होंने बात कही, प्रदेश को हरित राज्य बनाना है उस पर भी अपनी उपलब्धि गिनवाई। हालांकि इसी में उन्होंने 680 करोड़ की स्टार्टअप योजना का भी जिक्र किया और तीसरी उपलब्धि उनकी ओर से ये इंतकाल और तकसीम के मामलों को लेकर गिनवाई गई है। लेकिन इस बीच सरकारी कर्मचारियों के हाथ निराशा लगी है, क्योंकि ये उम्मीद लगाकर बैठे थे कि हो ना हो आज DA को लेकर जरूर घोषणा हो जाएगी। पूर्ण राज्यत्व दिवस का मौका था और इस बीच भी जब कोई खास घोषणा नहीं हुई तो काफी ज्यादा मायूसी सरकारी कर्मचारियों और पेंशनर्स में छा गई है। लेकिन एक अच्छी बात यह है कि देखिए अब बजट सेशन शुरू होने वाला है चौदह फरवरी से और इस बीच ये अब अनाउंसमेंट इनके लिए हो सकती है, क्योंकि सतारह फरवरी को बजट भाषण मुख्यमंत्री का होने वाला है। उससे पहले लोन लिमिट भी भारत सरकार से क्लियर हो जाएगी। एक ही बात, क्योंकि अभी बार बार सरकार कह रही है कि वित्तीय परिस्थितियों को सुधारना है और बजट की भी थोड़ी कमी चल रही है, लेकिन संसाधन जुटाने का प्रयास सरकार कर रही है। अब ऐसे में लोन लिमिट भी भारत सरकार से क्लियर हो जाएगी, बजट भाषण भी सतारह फरवरी को होगा, तो इस बीच जरूर कर्मचारियों के लिए ये बड़ी अनाउंसमेंट हो सकती है। ये हम इस वक्त संभावना जता सकते हैं, क्योंकि पहले बिल्कुल ये हलचल भी देखने में आई थी सचिवालय में कि शायद पूर्ण राज्यत्व दिवस पर ऐसी कोई अनाउंसमेंट सरकार की ओर से की जाए। कर्मचारियों में भी काफ़ी ज़्यादा इंतजार बना हुआ था, पेंशनर्स भी इस इंतजार में थे, लेकिन ऐसी कोई अनाउंसमेंट आज हुई नहीं है। अब इसके बाद देखना होगा कि बजट सेशन में ये सुनहरा मौका या ये कि राहत भरी खबर कर्मचारियों के लिए निकलकर सामने आती है या नहीं, क्योंकि अभी लोन लिमिट को लेकर भी दो से तीन बड़ी बातें मुख्यमंत्री की ओर से कह दी गई हैं और बजट की वैसे ही कमी है, ये पहले दिन से ही सरकार कह रही है। लेकिन अब जब लोन लिमिट क्लियर हो जाएगी एक बार फिर भारत सरकार से, तो संभावनाएं उसके बाद बढ़ने वाली हैं, DA को लेकर भी और एरियर को लेकर भी। अभी क्योंकि लगभग देखिए बारह फीसदी DA पेंडिंग है सरकार के पास कर्मचारियों का, तो ऐसे में ये उम्मीद हम जता सकते हैं कि तीन किस्तों में से एक या दो किस्तें देने पर अनाउंसमेंट बजट भाषण के दौरान हो सकती है। ये संभावना ही फिलहाल हम कह सकते हैं, क्योंकि आज के लिए भी काफ़ी ज़्यादा हलचल थी, लेकिन इस तरह की कोई अनाउंसमेंट हुई नहीं और उसके बाद कर्मचारी और पेंशनर परेशान भी है और पेंशनर एसोसिएशन की ओर से कुछ एक प्रेस नोट्स भी हमारे पास आए हैं। अगर पेंशनर वेलफेयर एसोसिएशन की बात करें या बिजली बोर्ड पेंशनर्स की बात करें तो उनका ये कहना है कि सरकार बजट का रोना रो रही है, पहले दिन से ही ये बजट का रोना रोया जा रहा है, लेकिन ब्यूरोक्रेट्स के लिए या मंत्रियों के लिए, चेयरमैन के लिए सभी सुविधाएं सरकार दे सकती है, तो ऐसे में कर्मचारी और पेंशनर से इतना इंतजार क्यों करवाया जा रहा है। पेंशनर्स के लिए तो मेडिकल बिलों का भुगतान भी अब सरकार नहीं कर रही है, इस बात से भी कहीं ना कहीं पीछे हट रही है। और DA की तीन किश्तें लंबित है, तो कम से कम एक किश्त को लेकर तो यहाँ अनाउंसमेंट हो सकती थी, लेकिन वो भी वर्तमान सरकार ने नहीं किया। एरियर जनवरी 2016 से लेकर पेंडिंग है और एरियर और DA दोनों को लेकर ही क्योंकि कर्मचारी और पेंशनर्स में इंतजार बना हुआ है। अब ऐसे में एक मौका, जैसा कि बार बार हम ये कह रहे हैं कि बजट भाषण के दौरान ही आ सकता है, सतारह फरवरी के दिन का अब इंतजार कर्मचारियों को करना होगा और उससे पहले जब भारत सरकार की ओर से लोन लिमिट क्लियर हो जाएगी तो फिर संभावनाएं देखिए वैसे ही अपने आप काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती हैं। और मुख्यमंत्री ने ठीक दो महीने पहले सचिवालय में ही ये बात कही थी जब कर्मचारियों का शपथ ग्रहण समारोह था कि दो से तीन महीने का समय वो बस कर्म, सरकार को दे दे और उसके बाद ज़रूर इस पर कोई ना कोई सोच विचार कर लिया जाएगा। तो चलिए, ये तो हमने आपको बात बताई तीन बड़ी उपलब्धियां जो कि आज गिनवाई गई हैं मुख्यमंत्री की ओर से और उसके बाद DA को लेकर किस तरह की स्थिति रही। लेकिन तीन यहाँ बड़े ऐलान भी मुख्यमंत्री की ओर से किए गए हैं, जिसमें उनका ये कहना था कि लगभग दस हज़ार के करीब पद अभी और भरे जाएंगे, विभिन्न श्रेणियों में ये पदों को भरने की बात मुख्यमंत्री ने कही है। अभी इकतीस मार्च तक इक्कीस हज़ार के करीब नौकरियां दे दी जाएंगी, उसके बाद दस हज़ार पद और ज़्यादा निकाले जाएंगे सरकारी महकमों में, ये बात आज सीएम ने कही है। नए शैक्षणिक सत्र में सरकारी स्कूलों में इंग्लिश मीडियम शुरू हो जाएगा। हालांकि पहले भी ये कोशिश की गई थी, लेकिन फिर ये सफलता हाथ नहीं लग पाई थी पूर्व में सरकार को। अब ये कोशिश यहाँ सुक्खू सरकार भी करने जा रही है और कितनी ज़्यादा सफलता इसमें मिलती है देखना होगा, क्योंकि छात्रों से ज़्यादा ये शिक्षकों पर डिपेंड करता है कि वो कैसे अपने टीचिंग स्किल्स बढ़ाते हैं और इंग्लिश मीडियम बनाने में कितना ज़्यादा प्रयत्न यहाँ पर किया जाता है शिक्षकों की ओर से भी। तीसरी जो अनाउंसमेंट की गई है वो प्रभावितों के लिए की गई है। Himachal Pradesh में प्राकृतिक आपदा आई थी और बहुत सारे प्रभावित ऐसे हैं जिन्हें अभी तक भी मुआवजा नहीं मिल पाया है, तो जल्दी उन तक ये मुआवजे की राशि पहुंचा दी जाएगी और 25 गुना ये मुआवजे की राशि वर्तमान सरकार ने बढ़ाई है। एक बार ये बात भी उन्होंने फिर से गिनवाई है। हालांकि जो इससे पहले किस्त जारी की गई है उन लोगों को जिनके मकान पूरी तरह से ढह गए थे, तो पहली किस्त उसमें तीन तीन लाख रुपए की दे दी गई है, लेकिन कुछ लोग अभी शेष रह रहे हैं, कुछ विधायक भी हैं जो कि अपने अपने विधानसभा क्षेत्र के लोगों की लिस्ट सामने ला रहे हैं। तो ऐसे में सबसे पहले उन लोगों को निपटाया जाएगा जिनके आशियाने पूरी तरह से ढह गए थे और तीन लाख की पहली किस्त जिन्हें नहीं मिल पाई है उन्हें ये दी जाएगी।
महिलाओं को लेकर भी आज एक बड़ी और खास अनाउंसमेंट मुख्यमंत्री सुक्खू की ओर से की गई है, क्योंकि राज्य स्तरीय जो समारोह था ये मंडी जिले के धर्मपुर में था और धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र में लगभग ये 200 के करीब महिला मंडल है, इन्हें बीस-बीस हजार रुपए दिए जाएंगे। प्रत्येक महिला मंडल को बीस हजार रुपए की राशि प्रदान की जाएगी। वर्तमान सरकार की ओर से मुख्यमंत्री ने आज बड़ी अनाउंसमेंट की है। हालांकि इससे पहले महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए देने का वायदा भी किया गया था। इस वायदे को पूरा करने के लिए अभी कोई शुरुआत हुई नहीं है, लेकिन हाल ही में मुख्यमंत्री की ओर से ये भी स्टेटमेंट दी गई थी कि अब अगली तीन गारंटियां जो सरकार पूरी करेगी उसमें पंद्रह सौ की राशि भी महिलाओं को दी जाएगी और इसकी शुरुआत लाहौल स्पीति से होने वाली है, क्योंकि ये ट्राइबल क्षेत्र की महिलाएं हैं, उन्हें सबसे ज़्यादा ज़रूरत रहती है, इसलिए पंद्रह सौ देने की शुरुआत उसी क्षेत्र से होगी। लेकिन अभी तक हम देख रहे हैं प्रक्रिया में कोई भी तेज़ी नहीं लाई गई है, ना कोई चहल पहल नजर आई है और उसी बीच अब बीस बीस हज़ार रुपये देने की बात हुई है धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र के महिला मंडलों को। अब ये प्रक्रिया कितनी तेज़ी से की पूरी की जाती है या कब तक शुरू की जाती है, ये देखना काफ़ी ज़्यादा रोचक रहने वाला है। इसके अलावा धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र के लिए और भी कई बड़ी अनाउंसमेंट्स हुई है, जिसमें डीएसपी कार्यालय धर्मपुर और संधोल में नगर पंचायत संधोल वाया मंडी धर्मपुर सड़क और संधोल वाया सहयोग धर्मपुर सड़क के लिए दस-दस करोड़ रुपए प्रदान करने की घोषणा मुख्यमंत्री ने की है। साथ ही धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र की सड़कें, शिक्षण और स्वास्थ्य संस्थानों के लिए भी चालीस करोड़ रुपए दिए जाएंगे। आज ये मुख्यमंत्री सुक्खू ने अनाउंसमेंट की है। हालांकि धर्मपुर विधानसभा क्षेत्र के लोग इस बीच काफी ज्यादा खुश नजर आ रहे थे। देखिए, लोक सेवा आयोग में भी नए मेंबर की नियुक्ति हुई है, ये जानकारी हम आपको दे देते हैं। लोक सेवा आयोग में देवराज शर्मा को मेंबर नियुक्त किया गया है। इनकी नियुक्ति छः साल या बासठ साल उम्र में से जो भी पहले हो इसी फॉर्मूले पर होगी। शिमला के संजौली के ये रहने वाले हैं और Devraj Sharma Indian coast guard में इंस्पेक्टर जनरल भी रह चुके हैं। आयोग में मेंबर का पद खाली चल रहा था, जिसे अब भर दिया गया है। cm Sukhu के दूसरे बजट को लेकर भी हम बड़ी अपडेट लेकर आए हैं, क्योंकि दूसरा बजट सेशन अब शुरू होने वाला है। चौदह फरवरी से शुरू होगा और उन्नीस उनतीस फरवरी तक खत्म भी हो जाएगा। लगभग इसमें तेरह के करीब ही बैठ के रहने वाली है। कारण इसका ये है कि मार्च में संभावना जताई जा रही है कि मार्च के पहले सप्ताह में ही आचार संहिता लग सकती है। दो हज़ार उन्नीस में जब लोकसभा चुनाव होने थे तो उस वक्त भी ग्यारह मार्च को ही आचार संहिता लग गई थी, इसलिए संभावना ये सरकार की ओर से जताई गई कि हो सकता है मार्च के पहले सप्ताह में ही इस बार आचार संहिता लग जाए, तो उससे पहले पहले यहाँ पर बजट सेशन खत्म कर दिया जाएगा, इसलिए तेरह ही बैठ के रखी गई है। शुरुआत क्योंकि राज्यपाल के अभिभाषण से होगी, चौदह फरवरी को राज्यपाल का अभिभाषण होगा, पंद्रह फरवरी को अनुपूरक बजट विधानसभा में रखा जाएगा और राज्यपाल अभिभाषण पर फिर चर्चा शुरू होगी।
सोलह फरवरी को अनुपूरक बजट को पारित किया जाएगा। सतारह फरवरी 2024 को मुख्यमंत्री सुक्खू अपना दूसरा बजट पेश करेंगे। हालाँकि इस बीच सबसे अच्छी बात यह है कि CM Sukhu पहले ही अपनी तीन गारंटियों को लेकर ऐलान कर चुके हैं कि अगली तीन गारंटियाँ पूरी करनी है, जिसमें एक तो दूध खरीद प्रक्रिया भी है, गोबर खरीद प्रक्रिया भी है और महिलाओं को पंद्रह सौ देने का वायदा भी एक बार फिर से हुआ है। लेकिन जैसे ही सेशन खत्म होगा उसके बाद प्रक्रिया कब तक शुरू की जाती है, किसानों, बागवानों में और विशेष तौर से ग्रामीण लोगों में इन गारंटियों को लेकर काफी ज्यादा इंतजार बना है, क्योंकि ये जो तीनों ही गारंटियां हैं, एक तो महिला से संबंधित है और बाकी की दो गारंटियां उन लोगों से संबंधित है जो कि गांव में अपना जीवन व्यतीत करते हैं और इसी इंतजार में है कि कब ये अपनी चौथी और पांचवी गारंटी पूरी करेंगे। तो अब देखना होगा कितनी ज्यादा तेजी लाई जाती है और बजट सेशन में इसे लेकर कितना असर देखने के लिए मिलता है। तो एक ये जानकारी हम आपके लिए लेकर आए थे बजट सेशन से जुड़ी। दूसरी अपडेट भी लाए हैं, ये विधायक प्राथमिकता की बैठक से संबंधित है और बड़ी बात यह है, नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने आज ये अनाउंसमेंट कर दी है कि भाजपा के विधायक इस प्राथमिकता की बैठक में नहीं आने वाले हैं। कारण इसका ये दिया जा रहा है कि जो विधायक निधि की आखिरी किस्त है पचास लाख की, वो अभी तक सरकार की ओर से नहीं दी गई है, जिस वजह से विधायकों को समस्याएं आ रही हैं अपने विधानसभा क्षेत्र में कार्य करवाने के लिए। दरअसल ये सालाना दो करोड़ रुपए दिए जाते हैं और इसमें आखिरी किस्त पचास लाख की दी जानी थी जो अभी तक नहीं दी गई है। अगर ये उनतीस तारीख तक दे दी जाती है तो फिर ये विधायक प्राथमिकता की बैठक में ज़रूर आएंगे और अगर नहीं दी जाएगी तो फिर ये बहिष्कार करने वाले हैं विधायक प्राथमिकता की बैठक का। उनतीस और तीस जनवरी को दरअसल ये शेड्यूल जारी किया गया है विधायक प्राथमिकता की बैठक पर, सचिवालय में ही ये बैठक होने वाली है। लेकिन सालाना जो दो करोड़ रुपए मिलते थे इसकी आखिरी किस्त पचास लाख की रह गई है, तो भाजपा विधायकों की ओर से भी यहाँ ऐलान पहले ही हो चुका है। ये बड़ी खबर हम आज की कह सकते हैं क्योंकि इससे पहले बहुत कम बार इस तरह की परिस्थिति देखने के लिए मिली है जहां विधायक प्राथमिकता का बहिष्कार करने की बात विपक्ष के विधायकों की ओर से की गई हो, क्योंकि यही तो एक मौका एमएलए के पास रहता है जहां वो अपने विधानसभा क्षेत्र से जुड़ी समस्याएं गिनवाते हैं या फिर जो भी पैकेज उन्हें चाहिए होता है उसकी डिमांड सरकार के पास रखी जाती है। Tgt JBt भर्ती पर भी देखिए आयोग की ओर से क्या रिप्लाई आया है आपको बता देते हैं, क्योंकि हाल ही में फैसला ये लिया गया था आ, सरकार की ओर से कि लोक सेवा आयोग को ही ये जिम्मा दिया जाए और कमीशन के जरिए ये पद भरे जाने हैं। कुल ये अट्ठाईस सौ के करीब पद हैं। लोक सेवा आयोग को जब शिक्षा सचिव ने पत्र लिखा था तो उसके बाद जवाब का इंतजार हो रहा था और लोक सेवा आयोग ने ये कह दिया है कि वो इस भर्ती को करवा सकते हैं या नहीं, इस पर फुल कमीशन की बैठक में फैसला होगा और फुल कमीशन की बैठक तब होगी जब अभी चल रही छुट्टियां खत्म हो जाएंगी। तो यानी कि अब छुट्टियां छुट्टियां बीतने का इंतजार शिक्षा विभाग को करना होगा, उसके बाद ही पता लग पाएगा कि लोक सेवा आयोग ये भर्तियां करवाने के लिए कमीशन के जरिए तैयार है या नहीं है। JBt और Tgt के क्योंकि ये पद भरे जाने हैं, कुल अट्ठाईस सौ के करीब ये पोस्ट हैं।
अभी स्कूलों में खाली चल रही हैं और शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर की ओर से अधिकारियों को ये कहा गया था कि जल्द से जल्द डिसीजन होना चाहिए इन पदों को भरने के लिए और प्रक्रिया भी, भी इसमें जल्दी पूरी होनी चाहिए। लेकिन अब प्रक्रिया शुरू होने के लिए ही यहाँ पर इंतज़ार करना पड़ेगा और छुट्टियाँ जब तक ये ख़त्म नहीं होती है लोक सेवा आयोग में, तब तक शिक्षा विभाग को इंतज़ार करने के अलावा कोई और रास्ता नहीं है। हालांकि जब लोक सेवा आयोग की ओर से इसमें अगर कोई पॉजिटिव रिस्पांस मिलता है तो फिर रिक्विजिशन लेटर यहाँ पर ज़रूर भेजा जाएगा। शिक्षा विभाग की ओर से ये शिक्षा सचिव ही रिक्विजिशन लेटर भेजेंगे कि आखिरकार कितनी पोस्टें भरनी हैं इन अलग अलग वर्गों में, चाहे बात JBt की हो या फिर Tgt की हो, Tgt की हो। बैच वाइज भर्तियों को लेकर अगर जानकारी दे तो कंसोलिडेटेड लिस्ट पर अभी राज्य सरकार की अनुमति का इंतजार हो रहा है। तो एक तरह से शुरुआत ज़रूर हुई है शिक्षा विभाग में भर्तियाँ करने की, लेकिन देखा जा सकता है अड़चने कई तरह की आ रही हैं। अब लोक सेवा आयोग को जब जिम्मा देने की बात हुई तो इन्होंने पल्ला झाड़ दिया है ये कहकर कि पहले फुल कमीशन की बैठक होगी और फुल कमीशन की बैठक ये तब करेंगे जब छुट्टियां खत्म होगी। फर्जी चेक देकर धोखाधड़ी करने का मामला सामने आया है। दरअसल पुलिस ने ये मामला दर्ज कर लिया है। इसमें शिकायतकर्ता की ओर से आरोप ये लगाया गया है कि एक महिला से उसने दो लाख तीस हज़ार रुपये लेने थे, लेकिन महिला ने उसे चेक थमा दिया फर्जी सिग्नेचर करके। फिलहाल मामला पुलिस ने दर्ज कर लिया है, आगामी कार्यवाही भी इसमें शुरू कर दी गई है और ये शिमला शहर का ही मामला बताया जा रहा है। वहीं टूटू के पास कैंची मोड़ पर एक कार सवार युवक को चिट्टे के साथ गिरफ्तार किया गया है। आठ ग्राम चिट्टा इससे बरामद किया गया है। नाकेबंदी के दौरान ये घटना सामने आई है और एनडीपीएस एक्ट के तहत यहाँ भी मामला दर्ज हो चुका है। युवक से उसके सभी बैकवर्ड लिंक्स खंगाले जा रहे हैं। अगले कल क्योंकि 26 जनवरी है, गणतंत्र दिवस है और Himachal Pradesh में राज्य स्तरीय कार्यक्रम शिमला के रिज मैदान पर मनाया जाएगा। इस बीच मिनिस्ट्री होम से लिस्ट जारी हुई है कि किन किन पुलिस अधिकारियों को अवार्ड से नवाजा जाएगा। तो प्रेसिडेंट मेडल से मुकेश कुमार जो कि एएसआई रैंक पर हैं, इन्हें नवाजा जाएगा। इसके अतिरिक्त मेरिटोरियस सर्विस के लिए जिन पुलिस अधिकारियों को मेडल मिलने वाला है उसमें सुमेधा द्विवेदी हैं जो कि आईजी हैं। इंस्पेक्टर ओम प्रकाश को भी इस अवार्ड से नवाजा जाएगा। विनोद कुमार को भी।